नमस्कार मेरा नाम है श्रंखला पांडे और आप देख रहे हैं इंडिया वेव बीते कुछ दिनों से कोरोना वाइरस काफी चर्चा में हैं चीन में इस वाइरस की वज़े से अब तक कई लोगों की जानी जा चुकी हैं विश्व के 11 बाकी देशों में भी इसके मरीज हैं औ कि इस वाइरस को लेके सतरकता बरती जाए और पूरी व्यवस्था की जाए कि कोरोना वाइरस क्या है क्यूं होता है और इससे कैसी बचा जाए यह जानने के लिए हम आये हैं लखनौ के किंग जॉर्च मेडिकल कॉलेज के पल्मोनेरी एवं क्रिटिकल केर मेडिसिन डिपा से मिलने तो आइए जानते हैं उन्हीं से कि कोरोना वाइरस आखिर है क्या सबसे पहले तो जानना चाहूंगी कि कोरोना वाइरस किस बला का नाम है और इसके फैलने का कारण क्या है देखिए कोरोना वाइरस एक फैमिली है वाइरसेस की जिसमें कि कई तरह के वाइरसेस हैं जो बेसिकली जो अपर रेस्परेटरी ट्रेक्ट और रेस्परेटरी ट्रेक्ट इनहीं पे अटेक करते हैं और कभी-कभी यह सीवियर केसिज में यह रेस्प्रेट्री के सीवियर या फिर थोड़ा बहुत एक सीएनेस जो सेंटर नर्वस सिस्टम है उस पे भी इसका एफेक्ट देखने को मिला है जी सर इसके लक्षन क्या है कैसे कोई पहचानी कि यह कोरोना वाइरस है देखिए अभी जो एक आउट ब्रेक हुआ है यह करेंट आउट ब्रेक एक वहन सिटी है चाइना में वहां पे हुआ है और 2000 बारह में अगर हम पीछे की तरफ चलें तो यह साओधी अरेबिया में इसका आउट ब्रेक हुआ था और कई देशों में भी यह पाया गया था और बेसिकली यह जो कैट्स हैं या डॉक्स हैं या आपके जो हॉर्सेज हैं इनके फीकल मेटर में इसको ऐसोलेट किया गया और जो फैलने का एक इसका रूट है वो भी फीको उरल रूट से ही यह स्प्रेड होता है और जो सिम्टम्स यह कौज करता है आपने कहा कि क्या क्या इसमें तकलिपे होती है इसका जो बीमारी जो इससे होती है उसका नाम मैं अगर देखें तो ये severe acute respiratory syndrome भी इसको बोलते हैं या चुकि Middle East में ये हुआ तो Middle East respiratory syndrome के नाम से भी जाना जाता है तो जैसा कि नाम है इसमें fever है, chills आ सकते हैं, body ache, headache, running nose, sore throat, congestion, sneezing, ये छीगाना या खांसि आना और साथ ही साथ जब सीवियर होने लगता है तो सांस फूलने लगती है या चकर भी आ सकता है तो इस तरह के symptoms इसमें पाए जाते हैं जी सर इस virus के infection को कैसे कम किया जा सकता है जहां तक इसके infection की बात है क्योंकि इसका कोई definitive treatment जिस तरह से कि चाहे vaccine के form में या medicine के form में अभी तक नहीं आया है तो इसलिए जो इसका बचाब ही एक उप्चार है prevention के लिए हम लोग जो भी patient है या जहां पर outbreak है वहां को isolate करना है isolation में रख करके उनको ठीक होने का समय देना है जो भी समय लगता है उसमें दो दिन से लेके 14 दिन तक का समय एक मरीज को ठीक होने में लगता है तो जब तक वो ठीक होता है तब तक उनको आइसलेट करके रखा जाना चाहिए तो जहां पर भी यह आउट ब्रेक है अभी वहां में जैसे चाइना में हो रहा है काफी बड़े पैमाने पर वहां पर एक आउट ब्रेक हुआ है तो वहां से जो ट्रेवल कर रहे हैं लोग उनको देखने की आवशकता है जो बाई एर ट्रेवलिंग है उसको स्क्रीन करने की आवशकता है कि कहीं अगर सिम्टम्स हैं तो ऐसे लोगों को आईसलेट किया जाना चाहिए और एडवाईजरी चल भी रही है और होनी भी चाहिए कि जो वहां पर एक टूरिज्म के लिए जा रहे हैं या काम करने के लिए जा रहे हैं लोगों को अभी रुकना चाहिए यहां भी रुकना चाहिए और जो वहां पर हैं उनको वहीं परह करके इलाज कराना चाहिए जी अगर एक्सपर्ट ग्रूप की बात करते हैं तो चूंकि रैस्पर्टी सिस्टम से जुड़ा होगा मामला है तो पल्मॉनरी के जो एक्सपर्ट्स हैं दे कैने हैं और बेसिकली चूंकि सीवियर केसे जो होंगे वो की जरोज पढ़ सकती है तो पल्मॉनरी और क्रिटिकल केर मैडिसें जो हमारे डिपार्टमेंट है लेकिन जो आइसुलेशन की विवस्ता है जो माइल्ड केसेज हैं जिनमें लच्छन बहुत सीवियर नहीं है उनको आइसुलेट करके जो जनरल हॉस्पिटल्स हैं डिस्ट लें रेस्स देना होता है दे कि वाइरल इल्लेस सेल फ लिमिटिंग होती है ज़ातर अपने आप ही ठीक होने वाली होती है तो रेस्ट करना होता है क्योंकि बहुत सारा एक पेन पूरे बॉड़ी पेन और हैडिक की जो कमप्लेंट है यह और खुब सारे फ्लूट्स आपको को देने पीने की चीज़ें ज्यादा से ज्यादा लें फ्लूट्स प्लैंटी ओफ लें रेस्ट लें पेन के लिए जो दवाईयां दे सकते हैं दर्द की उन दवाईयों को दें ऐस्परिन को एवाइड करना है इसमें और जैसे सीवियर्टी की तरफ बढ़ता है कि तो उसमें आक्षियन दे सकते हैं और जो ज़्यादा सीवियर केसे जो होते हैं उनमें मेकेनिकल वेंटिलेशन यानि वेंटिलेटर रो आईश्यू क्या वसकता होगी जी सर्व चौथा स्वाल यह है कि अभी खबरे आरी हैं कि यहां पर भी कुछ संदित मरीज मिल रहे हैं या है तो इसके लिए मुक्षि मंत्री जी ने भी गाइड नैंज जारी करी है कि इस्पताल इसके लिए सतरु है तो भी ऑस्पतालों में क्या व्यवस्था है इस वायरस क कि अवसकता होगी उसको पूरी तरह से उनकी मदद के लिए सब लोग तैयार है ऐसे मरीजों के है इसी तरह के इनफेक्षन की तरह है ऐसे ही लिमिट हो जाता है ऐसे ठीक हो जाता है बहुत कम केसे जहुंँ जो सीवेर्टी में तब्दील होते है तो बहुत पैनिक होने की आपिसिकता नहीं है इस